कि शुरू करें यह सुरू करें यह सुरू करें जो जो डिवोटेस प्रश्चन पूछन चाहते हैं क्लिप अपना हैंड रेस के लिजे अब तक डिवोटेस हैंड रेस करते यह सुरू जो डिवोटेस पूछन करें जो गूजन पूछन प्रश्चन पूछन में लेता हूँ पहला प्रशन यहां पर श्रद श्रिवाजी पावार्पु का है वो पूछ रहे हैं कि पूछ जी इफ वी डू सकाम भक्ति और आफ्ट देट वी अजगे आफ्ट अट एवार पूरी तरह से अपने तनमन धन से आप भवान की सेवा कर रहे हैं तो अगर आप कोई व्यक्तिक इच्छा रखते हुए सेवा कर रहे हों तो उसे वास्तों में भत्ति नहीं कर जा सकती है कि भत्ति की प्रक्रिया में व्यक्ति लगा हुए उसके पीछे कारण क्या है कारण यह है कि भत्ति का अर्थ होता है कि पूरी तरह से जो हमारे आरध्य देवता हैं उनके पति हमारा रुझान है उनके पति पूर्ण रूप से हमारा प्रेश है फिर भी शास्तों में कभी कभी शब्त का प्रयोग किया जाता है सकाम और निशकाम वो यह दर्शाने के लिए कि एक साधक की जीवन में कैसे अलग-अलग उसके जीवन में अलग-अलग स्तरों से एक साधक पूरी तरह से प्रेम में स्थित हो सकता है तो यह दर्शाने के लिए इन शब्दों का प्रयोग किया गया है तो यह समझने वादी बात है कि एक साध़क के लिए अलग-अलग स्कार होते हैं कि परिभाशा यह है कि आप पूरी तरह से अपने आराध्य की प्रती आक्रिशन है और उनके प्रती समर्पत है कि उनके प्रती प्रेद है अब हर कर्म का फल मिलता है और जो व्यक्ति भग्वान के भग्ति में भजन में पूरी तरह से अपना मन लगा चुका है उसका फल यह होता है कि वह भग्वान के चर्मों को नित्य प्रत हो जाती है शरीर त्यागने के बाद भी तो यह उसका फल होता है अब ऐसे प्रयास में अगर कोई उसके पिछले कुछ कर्म फल होंगे उसका कुछ प्रारब्द हो बन तो वह भी पुरी तरह से नश्ट हो जाता है यह समझाया गया क्योंकि भाग्वान के प्रति मन लगा में का अर्थी यह होता है कि विक्ति किसी और चीज में रूची नहीं होती है तो करमक्त्रल्बॉन क को करंसार उसे परिना मिलता है तो यह भक्ति के परिभाशा है सादर की जीवन में एक सकाम भृत्ती का कर्मफल पराप्त हो सकता है, सकाम कर्मफल यह होता है, कि अगर कोई सकाम लख रहा है, और असर अनुसार है, आपको म्यूट करना पड़ेगा जो हम उत्तर दे रहे हैं, कि वहाँ पर बहुत ऐसे शूर होते हैं, तो सकाम भृत्ती का जो, सकाम भृत्ती का, यहां पर हम सकाम भृत्ती के बारे में चर्चा कर रहे हैं, तो पहले भृत्ती के बारे में चर्चा करेंगे, सकाम भृत्ती से किया हुआ जो कर्म है, उससे कर्मफल होगा, अगर वह कर्म जो हैं आपको एक उर्दुगति पूचिया आपको एक कोई स्थान पहुंचाते हैं जिसे हम कभी-कभी स्वर्व कहते हैं तो स्वर्व लोग की प्राप्ति हो जाएगी और अगर ऐसी सकाम्रित्ति जो है अनुचित है तो इसका कर्मफली होगा कि हमें किसी प्रकार का डंड प्राप्त करने के लिए या हमें सुधार हमें सुधार आ जाए इसलिए कुछ प्रतिबंध हम पर लगा जाएंगे जिसको हम कभी-कभी निचली यूमियों में जम लेना या नर्कवास्प के रूप में भी कहते हैं तो सकाम्रित्ति के यह प्रत है अब भगवान के भक्ति में प्रक्रिया में लगा हुआ और सकाम्रित्ति है तो अक्सर यही पेक्षा होती है कि इसका सकाम्रित्ति जो है वो उससे योग्य कर्म करवा है या वो योग्य कर्मों में या उचित कर्मों में लगा हुआ है तब ही जाकर उसे उचे लोगों की उस हिसाब से प्रश्ण यह है कि अगर कोई व्यक्ति उच्छे लोगों के प्रापती करता है कि उसकी अभिलाशा यह थी या अभिपी यह है कि वह पूरी तरह से भगवान के प्रति अपना मन लगाना चाहता है तो हर लोग में चाहे वह स्वर्गों हो नरकों हो या इस जगत से परे भी हो जाए है वह मुक्त विक्ति भी हो जाए हर अवस्थ्वा में विक्ति के पास स्विच्छा होती है किस प्रकार से वह अपनी चेतना को प्रदर्शित करना चाहता है किस प्रकार से वह अपनी चेतना तो स्वार्ग लोग की निवासी अपने स्वाइच्छा को इस प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं और वह भग्वान के पती अपनी सेवा वृत्ति को आशुद धरूपने व्यक्त कर सकते हैं तो अगर हम में से कोई भी स्वर्व लोग की प्राप्ति करता है तो किसी कारण से तो हमारे पास वहां पर भी अवसर होता है कि हम भगवान की सेवा कर पाए उसी प्रकार से अगर निछले लोकों में भी हमें किसी कारण से जाना पड़े या नर्क में भी जाना पड़े वहां पर डंडश रूप में हमें कितने भी बाधा यह आ जाएंकिन सौपफ इचाही है। ऐसले कर सब्रेदिय घुशल पाड़ है कि र केह भूआ की सेवा करना चाहते हैं। हें यह चल्डी लोकों मैं नंतर को मिया निचली यूणियों में भी हम वैसा कर सब्केल को कर प्रवाली सुच्छा है जो हमारा ट्रीविल है इसमें अध्यन तबल होता है। और और एक बात कही गए कि स्वर्ग लोग की निवासी जो है ज्यादा ज्यादा बुधिमान होते हैं। ऐसी बात नहीं है। बुध्धी की शमता जो है हर अवस्था में होती है। और किस प्रकार से हम अपने बुध्धी को व्यक्त करते हैं। उसके अनुसर बुध्धी का सुरूप होते हैं। तो आप यह कह सकते हैं कि जो योग्य बुध्धी है वो व्यक्त करने के लिए स्वर्ग लोग में ज्यादा संधियां होती है। लेकिन यह कहना कि सर्ग लोग के निवासी ज्यादा पुद्धिमान है योगदिनी होगा संधियां जादा होती है जैसे अगर गाव में कोई बच्चा बहुत महंती बच्चा है गाव में रहता है एकदम अंद्रूनी इलाखे में रहता है तो अध्यम करने के या अपने पूरा पूरा प्रयोग करता है तो शहर में रहने वाले जो बच्चे होते हैं शायद करता है तो शहर में रहने वाले जो उनसे भी आगे निकल जाए तो सत्य तो यह है कि शहरों में ज़्यादा उपर्चुनिटिटिज होते हैं गाव में ठोड़े कम उपर्चुनिटिज होते हैं यह बात सही जब हम अध्यान के दृष्टिकों से या स्कूल एजुकेशन के दृष्टिकों से देखें तो इसका यह अत्नी है कि शहरों में जाता बुद्धिमान दोग रहते हैं और गाव में कम बुद्धिमान दोग रहते हैं ऐसी बात में में बुद्धि स्वरूप विध्धि कि प्रकार से उसके पास प्रयोग कर पाता है उससे होता है तो इन दो चीहों पर हमें ध्यान देंगे तो आपने दो प्रश्ण पूछा था आपने इनके प्रश्ण में दो भाग थे एक था प्रश्ण एक ही था कि क्या स्वर्गलो face एक और में वहकी अबता है उसकी सवर्गलो dosis होती है और अपने सवर्च्छा नुसार अपने तूश्ऱ नुसार रइन का प्रयास किया कि स्वर्गजलोक कि जिस अब को प्राप्त कर ना चात्रा उसके लिए प्रयास कर सकता है् तो अन्हें लोगों में भी कर सकता है और दूसरी बात अब हर अवस्था में व्यक्ति की जो है सक्षम होती है बस जो अवसर है उन अवसरों का जो ओपर्चुनिटीज है पुरा पूरियो उसका लाभ लेने का प्रयास लिखती ने करना चाहिए खरे कृष्ण और भी भक्ति जो प्रश्ण पूछना चाहते हैं क्रिवे अपना वर्चिल हांड रेस कर सकते हैं आपका उसर दिया जाएगा प्रश्ण पूछने का और अभी चैट में प्रश्ण पूछा है भानुप्रिया माता जी ने वह पूछ रहे हैं कि अगर भानुप्रिया प्रश्ण पूछे है तो उसके आयो नुसारी उत्तर देना पर है चोटी है तो भक्ति में कैसे है किन चीजों का हमें ध्यान रखना चाहिए सबसे पहली बात कि हमें भगवान की सेवा अगर करना चाहते हैं तो कहां पर हमें अपना मन लगाना है या हमें सुमिश्वित करना चाहिए कौन से Intelli मद्य भगवान की सीवा कर रहे हैं तो वह तो रिडens इत्वादन के द्वारा हो सकता है मन नम के द्वारा हो सकता है अर्चना विदेल द्वारा हो सकता इत्याद है है नोधा नॉठा बटी कीप्ति होती है Maar मुख़ान का नाम मजब करके अपने मुखसे जो सके बार का हम किरती खरता है करते हैं चुर० और हम कर प्रटान के रहां बिखती करने का प्रयाव कर व्हाश न को करते हैं उसे कहते हैं तो विचार करते हैं कि कैसे इस पदार्थ को हम अपने इश्ट के लिए प्रयोग कर सके उनकी सेवा कर सके कि इसे अर्चना भी लिए करते हैं तो कौन सी विधी है या किन ऐसे कुछ एक से अधिक ऐसे कुछ कौन सी विधियां हैं जिसके माध्यम से जिसके द्वारा हम भगवान की सेवा कर रहे हैं और करने में मन लग रहा है पहले यह सुनिश्ट कर लिए तो भानु को सबसे पहले यह रिसाइट करना पड़ेगा कि कौन से अक्टिविटीज जो हैं हर दिन वो करती है जिसे की उसका मन भगवान के सेवा में लगता है अब उन एक्टिविटीज में वो जो दिन चरिया हैं वो जो उसके करम हैं उसमें कौन सा चीश पेवरेबल अर प्या क्या चीश उनपेवरेबल जो जो अनुकूल है कि किस से बात करनी है किस से मिलना है क्या खाना है कैसे सोना है कैसे पढ़ाई करनी है त्यादी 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 जो भी अनुकूल है उसके लिए उसको अपनाना है जो भी फेवरेबल चीज है उसको अपनाना चाहिए और जो भी अन फेवरेबल चीज ह जिससे भी जो भी विचार से या कर्म से या गोलने से या वैवाहार से भगवान की सेवा करने में जो भी विगना आए रुकावट आ जाए तो उन चीजों से दूर रहना है तो जो भी अनुकुल है उसको स्विकारना है और जो भी प्रतिकूल है उससे दूर रहना है उसको त जाता है तो जो भी आसान तरीका है मन को शांद करने के इस को अपनाना चाहिए तो sedan करने बहुत है है तो आप करने हैं किरितन करने से भागव के जो काड़न की आशेवा करने का प्रयास करना चाहिए और उसे त्व्याग देजिए और मार्गदरशन की आवश्रक्ता परती है घर में जो हमारे गुजुर्ग है घर में जो हमारे वरिष्टा, हमारे जो बड़े हैं घर में या जो समाज में, जिस समाज में हम रहते हैं, समाज में जो बड़े अनुभवी लोग हैं, जिनको जो स्वयम अपने जीवन में भगवान की सीवा करने का प्रयास कर रहे हैं, पर अच्छे से प्रयास कर रहे हैं, तो सबसे पहले अपने उन वैवाहारों को आप सुनिश्चित कीजिए जिससे कि भगवान की सेवा खत्मे में आपका मन लगता है जो भी अनुकूल है उसके लिए उसे आप अपना ये जो भी प्रतिकूल है उसे त्यार दिया मन कभी-कभी भटता है तो मन को शांत करने के लि अमेशा आनना रूप में रहे हमेशा जो है rocka ऊपी रहे हमेशा पॉजीटिव दीशी कि रहे हो से आनन दो में रहते हुए बहुत में रहरा से अंध्क रहाव भ्रत रुवय राख कर आन रहे हुए ऴ क्राइटические ऐस ठीक है? Hare Krishna Hare Krishna धनातरोजी यहाँ पे अगला प्रश्न अगला प्रश्न अगला प्रश्न मताजी पुछे रोंड अपना हैंड रेस के मताजी आप माइक आपकर के प्रश्न पूर सकते Hare Krishna प्रभुजी धन्डवर प्रणाम Hare Krishna प्रभुजी हम बार-बार सुनते हैं कि आसकत नहीं होना चाहिए तो वास्तों में आसकती किसे कहे और हम किसे मतलब हमारे पास तो बहुत विशे है कि हम कभी भी जब कथाए सुनते हैं तो बहुत महत्माए हैं जो मतलब आसानी से किसे इसमें तो अभी हमारे पास तो बहुत ऐसे सादन है कि हम उसे समझ भी नहीं सकते तो हमें हम आसकती को कैसे हमें हम रहे है या है जिए ह हुई विह सबसे पहले वहां पर मन लगेगा और अगर किसी प्रकार से जो अयोग्य है अनुचित है उसमें मन आसक्त होता है तो फिर अनासक्ति की बाता है तब आती ये बात कि आसक्त नहीं होना चाहिए हमें उन चीज़ों से तो दो चीज़ है नहीं आपके कि जो योग्य है उससे हम आसक्त हों जाएन और जो ऑनुचित है जो अयोग्य पहली चीज़ सीखने को मिलती है पहली चीज़ पहली शीखने को मिलती है कि क्या सही है वो सीखने को मिलती है और दूसरी चीज हमें सीखने को मिलती कि क्या सही नहीं है या क्या गलत है हमारे लिए वो सीखने को मिलती है तो हमारे लिए क्या सही है क्या गलत है कि हमें समझ में आता है जीवन के अनुभवों से, जीवन के अनुभव या तो साक्षात रूप में हम प्राप्त कर सकते हैं, या फिर दूसरों के अनुभव के माध्यम से हम प्राप्त कर सकते हैं, जिसे कहते हैं ज्यान, तो दूसरे जो कुछ अनुभव कर चुके हैं, जब वह अपने उपदेश रूप में हम तक उस बात को पहुंचाते हैं तो उपदेशों को हम ग्यान के तो ग्यान के मार्ध्यम से हम योग्य और आयोग्य का भेद कर सकते हैं और स्वत्व के अनुभवों से भी हम योग्य और आयोग्य का भेद कर सकते हैं तो आजब में उन चीजों से होना है जो हमारे लिए जो योग आज है या सकती ना रखें UK यह जो अगर उसके फिर से बात वही आयाती कि अनकूल और पतिकुल हमारे लिए कि अगर लिए कभी कभी हमें ही भाम हो चाहे हैं या हम इंगbir बिद्रहां में पड़ जाएं कि जो योग्य है और यह अंठी से हमें प्रयत्म करना चाहिए है समझे का क्या योग्य है और बड़े-बड़े महात्माओं की कठाओं से हमें यही ज्यान पराप्त होता है कि कभी-कभी महात्माओं के जीवन में ऐसे परिसित्य आती हैं जो उनके लिए जोग्यों होते हैं और हमारे लिए जोग्यों होते हैं तो उससे हम प्रेवरा लेते हैं और उन चीजों को हम कमाते हैं उसी प्रकार से महत्माओं के जीवन में कभी-कभी बहुत बाधाय आती हैं या उनके जीवन में कुछ अनुचित कारे हो जाते हैं और उससे हमें यह सीखने को मिलता है कि हमारे लिए भी वो अनुचित हो सकते हैं इसलिए हमें उनकारियों से दूर रहना चाहिए या उन कि कि जीवन का शितरा से हो तो उनकी जीवन हैं उससे हमें यह सीखने को तुम्हें हैं कि हमारे लिए जो यह हैं उससे Hang बच रहे हार चीज हर यह कि हमृ ज्ञान लिए क्या लावदाई है और यह हमारे लिए क्या नुक्सान दरी जो हमारे लिए लावदाई है जिससे हमें लावदाई है उसे मिस्विकाद में और जिससे हमें नुक्सान होता है उसे हमें त्याम है दूसरों के जीवन में उसका परिणाम कैसे होता है उसको लेकर हमें चर् हैं ऐसे विचार करने से यह एसे चरप्चा करने से हमारा समय समय होता अवंदा नहीं जाएं उनकी जीवन में उन्हें यह समस्या हैं क्यूंकि शीज़बी की और हम ध्यान देने तो हमारी जीवन में ऐसे गल्टी ना करें तो हमें अपने जीवन पर द्यान देना चाहिए दूसरे की और उपली उठाने के लिए हमारे पास समय नहीं होना चाहिए तो अगर हम ऐसे महात्माओं को या ऐसे बहुबली लोगों को या महापुरुशों को देखकर हमें लगता है कि उनके जीवन में समस्या नहीं आएंगे तो यह हमारी मुर्खता है क्यूं क्यूंकि इस जगत में साक्षात भगवान ही जब अपतरित होते हैं तो उनके भी हमारे दृष्टिकों से वसंकट की परिश्थिति आउती है तो इस जगत में हम भगवान को भी बहुत सारा त्यरसकार जो है उसका सामना करना प्रूद है घिवन में बाधा उद्वां करने के लिए भी कुछ लोग प्रयास करते हैं तो इस जगत में क्यांकि ये त्वन्वक का जगत है यह सही और हर परिस्थी तिखाई हिए उसका साथ्डे जो गलत है उसको कि आ कि श्क्राग टाता है … तो जिसका जीवन सरल होता है उसके आनंद में कोई बादा नहीं आख हूँ वह सुखहीन ही रखता है ठीक है ना जी प्रभुजी, बहुत ही अच्छे से मुझे उतर मिला है, प्रभुजी और एक प्रश्म पूज़ सकते हूं, हरे गृष्णा, जी मांताजी, प्रभुजी जैसे कि जब कोई वेक्ति अपना देहत्याग करता है, तो अक्सर कहा जाता है कि उसकी जैसी चेतना होगी, वैसे गति प्रभुजी जैसे कि जानवर है या पशुपक्षी है, पेड़ पौदे है, तो क्या उनमें भी रहती है क्या, और अगर रहती है, तो फिर उनके आगे की गति क्या होती है? चेतना सभी में समान गुन के ही होते हैं, खाली उसका प्रदर्शन वेक्ते कैसे करता है, उस पर निर्भर करता है कि वेक्ती सिर्फ पशुपकारे में लगा हुआ है या मानव्य कारे में लगा हुआ है। जो उसकी चेतना जो है पाश्विक कारे नहीं पुरी तरह सरत होती है उनको पशु कहते हैं और उनकी चेतना जो है मानुविय कारे में के प्रति लगी रहती है तो उसे हम मानुवृत्ति कहते हैं तो पशुओं में ऐसी मानुवृत्ति दिखाई पर सकते हैं और मानुव में यहां पर धर्म की एक धर्म का संग्यान हो धर्म के बारे में विक्ति जानता हो धर्म अर्था जो योग्य है अपनी चेतना को शुद्ध करने के लिए वो धर्म है और जो अयोग्य है वो अधर्म है अर्था वो हमारे लिए अनुचित है इसे एक धर्म की परिभाशा समझ सकती है कि चेतना को विक्सित करने के लिए क्या हो शक्ता होती है विक्सित चेतना सब्द शब्दों में वहां चेतना है, जो हमेशा शान्त और आनंद ही रहती है, उसे कहते हैं विक्सित चेतना, जहां पर भी चेतना में कोई भी बादा आजाए, कोई चिंता आजाए, जैसे भूक, प्यास, या फिर दुख, इत्यादी, तो वहां चेतना अ भगवान क्योंकि सब्चीज के सुर्थ सुरोत हैं इसलिए जब मन उनके या चेतना उनमें पुरी तरह से लग जाता है तो पूर्ण विक्सित चेतना वहाने देगा तो किसी भी योनी में चेतना की ऐसी प्रदर्शन हो सकती है अक्सर पशु योनी होता है उसमें उनकी चेतना जो है सिर्फ ऐसे ही जो जिसे कहते हैं पाश्रिक भावना है उनमें ही डेक्त होती है फिर भी हमारे शास्त्रों में गजेंद्रे त्यादी जो पशु योनी में सारे जो है यह कुछ चेतना रखने वाले जीव माले गए जैसे गजिंद्र स्टूपी बहुत प्रचलित है हिंदू संस्क्रिती में हमारे वाइशनव संस्क्रिती में और गजिंद्रे जो है वो गज्राल थे गजित है आथी थे या फिर जटायू जी कभी उधान लेशिक प् कि तो पशुयोनी में जड़्टी साध्हान रूप से जहनलेता है तो विखतू प्रारथ जो है उसके अरुसार जब मनेरेशन मौनयड जनले के दो कारण हो सकते एक या तो में इस जन्म के पूर्व जन्म ठाव ऑब वो मानव बना हुआ है तो सिर्फ उसके जो पूर्व प्राएरब है तो उसके जेुआ अनुसार किन्तों अगर कोई पिछ्ले जीवन में मानव रहकर किस जीवन में कुन आ इनày आया है , तो सिर्फ उसके पिछले जो दो जमद प्रारप्त के प्रारप्त बढ़े मानव यूनी एगर उसके पिछली मानव यूनी और इसมानव यूनी की बीच में कोई पाश्वी की यूनी में उससे नहीं जाना पड़ा है कि हम कहते हैं कि हां यह पिष्ले जीवन में भी मानव्त था यह जीवन में भी मानव लगभी है। कि अगर फिश्र हुश्थले मानव यूनी के और इसM 나 दे की भी बीच में उससे पशोयूनी निमें जाना पड़ाए है तो उस पशोयूनी में वो सिफ पिछले मानव यूनी का जो प्राइरभ है उसके अनुसार वो जन्म दे रहता है। इसलिए पशुों के कर्मों का फन नहीं लगता। वह तब तक जो है पशुयोनी में जन्म लेते रहेंगे। पर दुझा तुले से प्रगत पाश्वयों मिया उसमें उनका जन्म होते रहेगा जब तक हो मानव युनी में जन्म देने कि अमपे करम ना पुझा है तो पछले मानव युनी का जो हमारा कर मौता हो सकर हमारे करम पल आसे होते हैं आ जिए मानव योनी में जन्म लेने के योगे नहीं होते और कुछ ऐसे होते हैं जो मानव योनी में जन्म लेने के योगे होते हैं अब यम्राजी के पास जो है शक्ती दी गई है एक शमता दी गई है कि वह निश्चित करते हैं कि किस युनी में अगला जीवन हमारा होना चाहिए तो अगर अगला जीवन जो है वो पशु योनी में किसी भी जीव का होता है, मानव योनी से लेकर पशु योनी में अगला जीवन होता है, तो उस योनी में उसके जो मानव योनी में जो कर्म फलत है, जो उसे पुना मानव जर्म दिला सकें, वो संचित कर्म के रूप में रख मुझा तो एक पशुयोनी इसे दूसरे पशुयोनी में जाकर पूड़ा. पूरे ज़ो पूरा उस्के प्रारब्ध है, जब पूरी तरह सस करमत हो जाते हैं, तो फिर उषजुव योनी में उस जीव के पास अब सिर्फ उसके मानव योनी में जन्म लेने के सिंचित कर्म होता है पर फिर वह जीव जो है मानव योनी में जन्म लेता है तो इस प्रकार से हमारे शांस्त समझाते हैं कि कैसे व्यक्ति का किसी भी जीव का पुनर्द जन्म होता है तो फिर कुछ पूरी तरह से अपने बहों नहीं किया हो जिसे ने यौन उसने सेवा की है वो सेवा कभी भी नश्ट नहीं होता है, इसलिए कभी-कभी पशुयोनी में जैसे गजराज रजेंद्र जो है, उनकी जीवन में हम देखते हैं, कि उनकी जीवन में ऐसे कोई स्थिती आती है, जहाँ पर उनकी स्मृति पशुयोनी से आगे निकल जाती है, उनकी स्वृति होती है, चेतना में हमेशा से हमारे पूर्व जन्मे के कुछ स्वृतिया होती है, जिसे संस्कार कहते हैं, तो गजिंद्र जीवन में ऐसा हुआ क्योंकि पूर्व संस्कार जो है, जो उनकी पाश्विक वित्ती है, उससे उपर उठते आदी, और यह हमेशा सम बख कमजोर हो जाता है तो इस स्वेच्छा आपको उस रूप में देखता नहीं कर पाता और जिस जिन वो पूरी तरह से अपने आपको परबल समझता हैं अपने आपको शक्तिशालि समझता है तो अपनी चेतना को ईस रूप से उभप कर सकता है उस समय यूनिक अबन में नह यहां पर देखा जाता है जीव जो है हमें समझाया गया है कि जीव जो है अपने पाश्विक वृत्ती से उपर उठका और जो सेवा भाव है भ्रवान के पति वो व्यक्त करता है जी प्रवजी बहुत बहुत धन्याद प्रवजी आपका हरे कृष्णा अगला प्रश्ण यहां पे कृष्ण जाधा बुरू का है कि पूछ रहे हैं कि मुझे एक साल से जाधा टाइम हो गया है करते हुए और मेरा जो भगवान कृष्ण के प्रति आकर्शन नहीं बढ़ रहा है और मंदिर जाता हूं तो हर किसी में दोश दिखते हैं तो प्लीज मारुदेशन करें अच्छा भगवान का नामस्मरण करने का जो पद्धिति है उसमें यह बात स्पष्ट कही गई है कि भगवान के नामस्मरण करने में मन लगाने का प्रयास करना चाहिए सिर्फ जुवहा से हम कभी प्रयास करते हैं जब हमारा मन शांत ना हो जो व्यक्ति पुरे आनंद में भगवान का नामस्मरण कर रहा हो यह नाम जब कर रहा हो पूरी तरह से आनंद में तो अपने आप उसके हर इंद्रियों से वह भगवान का नामस्मरण करने का प्रयास करते हैं जो वह से बोलने का प्रयास करते हैं कारणों से सुनने का प्रयास करते हैं असे परश करने का प्रयास करते हैं तो वह हर इंद्रियों से living is उसके प्रथ्य इंद्रियों से वह उस आनंद की अनवभुति प्राप्त करने का प्रयास करते है कि पूर्ण आनंद में भगवान का नाम स्मुक्रंड append Mode तो वह ररत बात है एक साधक जो है वाचिक लुख में अर्था और जो हाका प्रयोग करते हुए नामजब करता है ताकि उस ध्ध्ध liking के कारव को उसका मन उस ध्षानी पर केंद्रित हो हुज तो ध्ध्धानी के इस तरो के पर सतार होते हैं या उसका एक्जिस्टेंस उता है प्रहता हाँ झो था गौता महती है और दूसरा कि जो श़ूह 1го ऊती हो प्रक्रिया है और जितना विक्ति अभ्यस्थ हो जागा उसमें उसके लिए संभावना हो जाती है तो अगर आप नाम जब खली वाचिक रूप में कर रहे हैं लेकिन मानस रूप में नहीं कर पा रहे हैं आप जिवा से नाम तो जब कर रहे हैं लेकिन आपका मन कहीं और लगा हुआ है तो फिर मन शुद्ध होने में बहुत समय लगेगा और मन शुद्ध होने में अगर बहुत समय लग रहा है तो जितना समय लगेगा तो पांच साल तक मन में ऐसी कुछ भावनाएं आएंगी जो शुद्ध ना हो जो अशुद्ध हो और जहां पर अशुद्ध भावना आएंगी वहां पर मन विचलित होगा वहां पर मन भटकेगा तो साधना कर्थ ये होता है कि मन को विचलित होने माँ तो अगली बार से या आज से आप इस बात को ध्यान रखें कहीं पर लिख लें या नाम जब्ब करने के पूर्व आप इसका ध्यान करें कि अभी आप जू नाम जब्ब कर रहें हैं उसमें पूरी तरह से मन लाएं तो को धेरे धेरे, हर दिन जबती जब के घंटे दो घंटे तीन घंटे इस पतार कि मन को शांथ रखता तो मन को आदत लगने लगती है कि मन शांत है और यही एक घंटा दो घंटा जो है हर दिन करते हुए जब हर महिने के तीस दिन हमें से एक घंटे दो घंटे दिन का मन शांत रखकर अनामज़त करते हैं तो सोच लिए कितना समय हम दें मतलब हमारे एक महिना पूरा हमें उसका दो गहंटा चौबिस घंटे में से हम लगा रहे हैं तो मोटा मोटी यह समझ लेजिए कि 8 से 10 प्रतिशत हमारा समय दिन का जो है 8 प्रतिशत पकर लेजिए आज से ठोड़ा कम प्रतिशत हमारा समय जो है वो नामसमर्न में जा रहा है तो सिर्फ हर दिन का 8 प्रतिशत जो समय है वो नामसमर्न नहीं जा रहा है लेकिन एक महीना भर पुरा हमने नामस्मर में लगा दिया अब यही एक महीना हर महीने हम इसी प्रकार से अच्छे से नामस्मर में मन लगाते हैं तो एक साल में आठ प्रतिशत समय जो है हमने भगवान के नामस्मर में लगा रहा है नियमरूपस तो इसका मन की उपर बहुत प्रभा मन को पता चल गया है कि कम से कम आठ्प्रतिशद समय जो ओ है शांत रहने जो पहले नहीं पहले साल में मुश्किल से 1 प्रतिशद साधना करने के तो साधना को कि साधना नियमित रूप से करने से यह लाव ही लेकिन खाली साधना का बाहिय सुरूप होई वह लूव सुरूप से साधना मेन खीक से करते हूं तो पहले आधा प्रतिशत साल का जो है खाली मन शान्त रहता था पब जो है अनुचित या अयोग्यों रूप से साधना करते हुए आधा प्रतिशत से लिए जगा शाद के पॉइंद पॉइंट सेवन परसंट हो जाए एक तो यहां हमारी समस्या है हम समय तो लगा रहे हैं लेकिन जो समय हमारा है जिसे हम कहते हैं से आपका समय कि कार्ण में जिद कर रहे हैं तो उसका क्लिटी धियान जिरूतीजिए कि आपका समय अच्छे से निकलना चाहिए तो प्रारथना यह है आपने बहुत बात प्रवचोनों में या उपदेशों में सुना होगा कि मन लगाकर जब करने से रिजय परिवर्टन होता है तो उसका कि आपका समय मन के उपर इस पका संसकार करती है तो जिस विक्ति के एक साल पुरा आठ प्रतिशत निकल जाए हर दिन का तो उसके मन का एक दस्वा भार पकर लेगा वो इस संसकार में लग चुका है अब अगले साल यह होगा कि आप स्वैम आपका मन करेगा कि सिर्फ नामस्मरन नामजब ही नहीं लेकिन काम करते हुए ही मन शान करें तो फिर आठ प्रतिशत से आगे आप निकल जाते हैं फिर हर साल का आपका पंदर प्रतिशत या बीस प्रतिशत में जो है शान करें और यही आप जो है दस साल कर लें बीस साल कर लें तो शायर आपका मन इस रफ्टार सेगर करेंगे, इस विचार से, इस विशलिशन के मिशालगर आप करेंगे, तो अब 10 ओर 20 साल में आपका मन परचास परतिशत, 60 परतिशत, शायर शाइद, शायर शांत हो जाओ, उसकी संसकार ऐसे हो मन की, मन का impression ऐसा हो जाए, मन का attitude तो अब होता यह है कि अगर 60 पर सेंट आप करते में जो है और थाद 12-13 घंटे आपका मनशान पर रहता है तो उसमें से दो घंटे जो आप नाम चब साथना के रूपने करें उसमें शान रहता है और बागी 8 घंटे जो खाना बना रहे हैं या जो आप लोगों से बात चीप् कुछ पोस्ट कर रहे हैं या आप कुछ बिजनस वेबसाय कर रहे हैं तो वह 8 घंटे जो है आपका मनशान पर रहता है फिर धीरे-धीरे ऐसे करने से एक समय ऐसा आएगा कि आपके दिन के 8 घंटे और राट के रात का जो 8 घंटा होता है अथा 16 घंटा इसका अथा तो गया तीन-चौथाई भाग 75 परसंट जो है आपका मन दें जब तक आप 20-30 साल तक ऐसे साधना करें इसी विचलेशन के मुसा तो 30 साल के साधना के बाद राट की नीद भी आपकी जो है शान्त अवस्थान है तो व्यर्थ आपका मन विचलेते ही होता है कोई भी किसी प्रता का स चुरेने के बाद आपका मन शान्त रहता है अर्किस्म्रिती वनी रहती है आपकी व्रित्व इसे उते हैं आपको भिबुआं कि स्य publi MA का आपका मन किसी समस्या से अनावश्य तंग नहीं रहता, दुखी नहीं रहता, रात में ऐसे सपन भी नहीं आते हैं, तो आपका 16 घंटे जो है इस प्रकार से मन शान्त रहने लगा, और फिर जो बाकी का समय बचा हुआ है, 25 प्रतिशत, 8 घंटे जो बाकी, 26 प्रतिशत हो गया आपके जीवन का समय है, अब मन के पास, जो है, अब मन अगर 67 प्रतिशत, 67 परसेंट शान्त रहने लगा है, तो बाकी 33 प्रतिशत जो बचा हुआ है, वो कमजोर पर जाता है, फिर जो है, वो 33 प्रतिशत को शान्त करने में मुश्किल से 5-4 साल और लग जाती है, तो इस व अगर हम ध्यान ना दें, जो अभी हम दो घंटा जो 8 प्रतिशत हमें लगाना चाहिए, और वही अगर हम बहुत ध्यान पुरवक करें, तो शायद एक साल में ही हमारा मन जो है, पचास प्रतिशत शान्त हो जाए, यह भी संभाव में. अब हम पर निरभर करता है कि हमारा समय हम कैसे प्रयोग कर रहें. तो इसका ध्यान देजिए, इसका ध्यान देंगे, तो जो भी अनुकूल आपकी व्रित्यां होनी चाहिए, आपकी आदते होनी चाहिए, वह अपने आप प्रकठोंगी. और अगर आप इसका ध्यान नहीं जो प्रतिकूल है जो योग्य व्रित्टियां है वो वैसी की वैसी रहे जाएंगी थोड़ी कमी होगी हो जाएगी पेहले ऐसी व्रित्टियां आपके जीवन में आते थे, अभी क्योंकि आप थोड़ा कम से कम 2 घंटा या 1 घंटा जो है नाम जब नाम समाने लगा रहे हैं, तो पहले 10 बार आते थे तो अब साड़े 9 बार आएंगे हैं, 9 बार आएंगे, आधा एक कम हो जाएं, तो समय कितना लगाना है, कैसे अपने समय प्रयोग करना यह शास्त्र समझाने का प्रयास करते हैं और जो मारगर्चन प्राप्ध हो रहा उसमें यह बताने का प्रयास किया लिए उसका फल कभी आपको मिलेगा चाहिए आप स्वयं यह प्रयास करें हरे कि आपको प्रशन पूछने का मोका दिया जाएगा अभी यहाँ पे उरजमी में माताजी हैं माताजी अपना माइक कौन करके प्रशने पूछ सकते हैं हरे कृष्णा प्रभुजी दन्ड़त प्रड़ा प्रभुजी मेरा प्रशन यह है कि जब कोई भक्ती में कम उमर में जुड़ता है और कोई भक्त जाड़ा उमर में जुड़ता है तो भगवान उनको इस जना में भक्ती पूरे करने का आउसर देते हैं क्या भगवान हर जीवन में और हर शन में सभी को आउसर देते हैं कि अपने दिवां को उन रूप से आनंद नहीं बना सकते हैं और जब कोई भक्ति में इतना आसकता होता है और समय और खुद तो भूल जाता है तो कि यह अच्छी भक्ति का प्रामान है प्रामान होता है कि विट्ति एपने समय का प्रयोग है सेवा रुट में करें तो कभी कभी सेवा पिर्फा की सवरूह होता है कि पुरी तरह से व्यक्ति धीयान मगना हो जाए ओने बाहि drifting आते पर कभी इतना घ्भाधी इसका सरूक होता है कि बाहिकों में वह पुरी तरह से लगा रहें किंतु हमेशा से उसकी भावना सेवा की में तो तो सेवा तो आप पंधर ध्यांत अगे रहे सकते, यह ओ कि आप सारे कार्यों में लगे हुए हैं कि तु आपका मन जो है पूरे शांत है है विछ लिपने है ठीक है हरे कुछना पुछन पुछन चाहते हैं कि अपना हैंड्रेस कर सकते हैं आपके इसमें दो जूम चालो है एक जूम को बंद कर दीजी प्लीज हरे कृष्णा प्रभुजी हरे कृष्णा प्रभुजी प्रभुजी इन दोनों ऐसे मेरे जान में आया कि बहुत संपर्क में आया ऐसे मात्याजीद कि जो ना ब्रुना अत्या कर रहे हैं तो मैंने उन्हें जो शास्त्रों में जो गलत है वो उन्हें समझाया लेक्चर में भी सुनाएं वो गलत है तो भी वो ऐसा शीरियस नहीं उसको इसके बारे में उनको इसए सिरियस करें प्रभुजी ज야न देना हमारा काम और ग्यान इस प्रकार शेयों के सामने वाले को बातसमजने आ मीए उस्ग्यान को विक्तिष्व करता है नहीं सौिए हको एक नदी के समान होना चाहिए कि कोई भी विप्ति अगर आगर वहां पर आता है तो हम पानी पीने के लिए, आज मेरा दिन अच्छा गया, या आज कोई नहीं है, तो आज मेरा दिन बुड़ा गया, तो इससे घड़े को अपना माप डंड नहीं रखना चाहिए, यश्का या अपके यश्का, उससे यही लेखना चाहिए कि जो भी उसके पास आया है, क्या उसकी प्यास बुची है यह नहीं उसी प्रकार से अगर आपको लगता है कि इस बारे में ज्ञान देना चाहिए लोगों को क्योंकि बहुत आवशक हैं तो आप ज्ञान देते रहिए और इस प्रकार से ज्ञान देने का प्रयास की ठीटे कि सामने वाले को बात समझने आज़ें तत्पश्चाथ वह व्यक्ति कैसे उस ज्ञान का प्रयों करता है उस व्यक्ति पर आप उसे छोड़ दीजिए आप जो है आवश्चिक्ता पड़ने पर पुन्हां उन्हें ग्यान दे सकते हैं तक इसी और को आप ग्यान देने का प्रयास कि ठी क्यों प्रदीप दिक्षित्रू आप माई कॉन करके प्रेंश में बोच सकते हैं कि अ कि कि प्रदिप्रू आपकी आवाज नहीं आ रहे हैं प्रभुजी मेरा मतलब सवाल तो नहीं था लेकिन प्रभुजी मेरा मतलब रहे हैं तो आपका बहुत बहुत सवागत है और देखेना चाहते ही कि बहुत दिन होगया आपकी पास से दर्शन नहीं होए तो यहां एक बाद में कुरुपया प्रिच करके दर्शन बीजी इतनी मेरे रिक्वेश्ट में और कुछ नहीं करोणा के समय काल में हम थोड़ा सा दूर है तो तीनी वर्ष हुए उसके पूर्व तो छे साथ शाथ नहीं हो तेकिन आप कहा रहे हैं तो निश्यत रूप से जब भारत लोटेंगे अब ही तुझे सब्तार लोटने वाले भारत तो सारे हमारे जो समर्खक हैं हमारे संस्ता के सबसे हम मिलें हरे कृष्ण शुक्रिया और बुझे जो वक्त प्रश्ण पूझना चाते हैं पर अपना हैं ड्रेस विज़ेंगा यहां पे शरत श्रिवाजी पुझने के लिए माई कान कर सकते हैं इस ब्रस्टें आप आई कोंड कर सकते हैं अपनों प्रस्ण कोजिने के लिए इसने दंडवत प्रणाम प्रभुजी इसने डंडवत प्रणाम प्रपुछा था तो वहां के लोग तो हमसे बहुत ज्यादा समझदार होगे ना उनको तो पता होगा कि बगवान कृष्णा ही सर्वपरे और उनकी भक्ति करनी चाहिए तो वहां से भक्ति करके हम उदर गोलव पुरंदावन उनके पास नहीं जा सकते ठीक है यह पहला ही प्रश्ण पूशा गया था और हमने इसका उत्तर वह समय भी दिया था अब यह देते हैं कि किसी भी अवस्थाय परस्थिती में विक्ति जो है भगवान के सेवा करते हुए पूरे मन से सेवा करते हुए इस संसार से मुप्ध हो सकता है और भगवत भां ज आसकता है किसी भी ऑच्छाय में अब यह कहना कि किसी और लोग के निवासी जो है वह ज्यादा समझदार है यह बात सही नहीं है और यह भी हमने समझाने का प्रहास के हमने यह समझाया कि हरें वह मुध्ध है लोचीdam में समझदार का ए, समझदार रहे ever historia हमने एक आया समझ आपके किन तो यह जादा समझदार है यह किसी बी अवस्था में हमने उदारण भी दिया था कि कुछ प्राणी भी है जो पशु अवस्था में हमारे पास उदारण है का जिंद्र जी का जटायो जी का जो परमभक्त हैं पूरी तरह से भगवान में मन लगा चुके है तो वह अवस्था में विक्ति के पास शंटा यह होती है कि वह अपनी समझ बूज को या अपने बुद्धी को योग्यो से विक्त कर सके उपर के लोकों में जादा आउसार होता है साथ ही साथ के समझने की बात है कि अगर इस ब्रह्मान में विक्ति जन्म ले रहा है तो अभी भी इस ब्रह्मान के कि प्रति कोई ना कोई उसकी अभिलाशा अभी भी पाती है अभी भी उसके मन में कुछ ना इच्छा है इस ब्रह्मान के पत्ति इस संसार के लिए तब इस संसार में वह जन्म ले रहा है और वैकुंट निवासी बनना चाहते हैं तो हमें इस संसार का जो मोह है उससे अधिक आनन्द हमें वैकुंट लोग के जीवनी में होना चाहेगी नहीं तो फिर इस संसार को हम छोड़ नहीं पाएंगे जैसे अगर हमें सोचिए महराश्ट्र में रोटी मिल रही है लेकिन हमें मध्य प्रदेश में रोटी खानी है तो महराष्ट को छोड़ कर लेकिन अगर हम मध्य प्रदेश जाकर भी महाराष्ट के रोटी के प्रती आसर करेंगे तो वापस महाराष्ट में आएगे तो यह बात समझने का प्रयास कीजिए किसी भी लोक में अगर वेक्ति जन्म ले रहा है इसका मतलब है कि उसका इस संसार में उसकी अभी भी रूची है जिस दिन उसकी रूची पूरी तरह से वैकुंठ के जीवनी में हो जाएगी तो फिर इस संसार से निकलकर वैकुंठ चला जाएगा चाहे वो ब्रह्मजूति में हो चाहे वो स्वर्ग लोक में हो चाहे वो नर्क में हो चाहे वो प्रत्वी लोक पर हो कहीं पर भी वैकुंठ के जीवनी में पूरी तरह से मन लग जाएगा तो फिर वह वैकुंठ जाएगा कि यहां पर उसके कोई वी रूची नहीं आ सकती तो वहां पर जाने का प्रयास कर रहा है तो फिर भी यहां पर नम ले रहा है इसका मतलब है कि अभी भी उस वेट्टी को यहां पर कुछ नकुछ रूची ठीक है? ठीक है प्रूजी? Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna और वोई जो भक्त प्रशन पूछना जाते हैं गरवे अपना hand raise कीजिए उपको अफसर दिया जाएगा प्रशन पूछने का तब तक जो Google Form पर प्रशना है मैं पूछता हूँ तो यहां पर सुनिल जी का प्रशना है और पूछ रहे हैं की Suffering from past bad thoughts regret thoughts and sometimes future worry thoughts facing difficulty to focus एक्षेक्ट उनका question नहीं है उनने अपनी situation यहां पर express किये पर दिया आंसर इस सिंपल if our focus is on the future and we are worried about it और if our focus is on the past and we have regret for it then we do not have time to work in the present and if we don't work in the present then we cannot change our situation so if we want to change our situation right now if we want to do better than where we are right now then we have to focus on the present and whatever opportunities and resources are available in the present so our request is that kindly focus on the present and whatever resources you have available in the present now if your past is too powerful or your future worries are too much over dominating your thought process then please be a little reasonable about how to use your own time if my present time is not used properly or if your present time you do not use properly then you will never be able to change your situation for example if I am worried about how deep a ditch is or if I am feeling a regret because last time when I tried to jump over the ditch I fell into the ditch if I am fearful about it however I need to go across the ditch so if I am worried about how deep it is and whether I would get you know any pain by falling into the ditch or if my concern is that how the last time I tried to jump across the ditch I was not successful I never make the jump and if I don't make that jump the ditch is still going to be there in front of me and I am still on the wrong side of the ditch so focus on your present see how to improve so that you can jump across the ditch see what you can do to make that jump favorable for you give up everything that makes the jump unfavorable for you so again accept that which is favorable and reject that which is unfavorable and that is our request into you focus on the present and work on improving a situation by doing whatever is essential in the present and if your past and future are too overpowering then find the strength to suppress them find the strength to rise above your past and your future and work in the present that is how you can change your situation and once you become successful with your present efforts then your future worries will subside a little and your past concerns will also go away because you've been successful now so to work for success be focused on the present and see how you can improve your abilities your capabilities in the present so that you can be successful in your present actions तो प्रश्रेंग का ये था कि पूर्वद जो भी हमारे जो भी अप्यश्ट है जिसका जिसकी वज़े से हम हमेशा तुकी रहते हैं या भविश्य में यह चिंता होती है कि क्या फिर से अप्यश्य होगा या फिर से समस्य हैंगी उसकी वज़े से हम परिशान रहते हैं और मायूस रहते हैं तो क्या करना चाहिए देखिए अगर आप अपने भविश्य से परिशान रहेंगे या आप अपने भूत से भूत काल का जो भी आपकी समस्या हैं उसके वज़े से आप मायूस रहेंगे या चिंतित रहेंगे तो फिर आप अपने वर्तमान में कारे नहीं कर पाएंगे और वर्तमान में अगर आप कारेकत नहीं रहेंगे तो आप अपने परिस्थिति को बदल नहीं पाएंगे क्योंकि आप कुछ करें नहीं रहें परिस्थ कि भरतमान में आपकी योग्यता क्या है और उन योग्यताओं को या आपकी जो काबिलयत है उसको अगर बढ़ाने की और शेक्ता है उसको इंप्रूव करने की अवशक्ता है तो आप उस पर ध्यान देए कि आपने काबिलयत को तो या आपने qualifications को improve करें, उसमें आप कुछ बढ़ुत्री ले रहे हैं, आप अपने आपको और सक्षम बना सके, इस पर ध्यान दे, और अगर आपने ऐसे करने में आपको सफलता मिल गए, अगर आप अपने आपके जो भी योग्यताएं, आपके जो भी काविलियत है, उसमें आप और अधिक सक्षम होगे, आप और अधिक उसमें, जो है, qualified होगे हैं, तो फिर आपका, आपकी परिस्ति बदलेगी, और जिस दिन आपकी परिस्ति बदलेगी, उसी को आप यश के रूप में देखोगे, उसी आपको आप सक्सेस के रूप में देखोगे, और जब आप आपको अपके जीवन में कुछ सक्सेस दिखेगा यश दिखेगा तभी आप पूर्व काल के भूत काल के अपयश को भूल जाओगे और भविश्य के जो आपकी चिंताएं हैं अपयश के उसको आप अंदेखा कर दोगे जो बरतमान में आपके पास जो संधियां हैं जो अपर है और आपकी जो सक्षंता है आपकी तो काबिये उस पर ध्याने दिए और उसका प्रयोग करते हुए आप वर्तमान में कर्म करते हुए बहले यहीं वर्तमान में पुना आपको यश्य ले लेकिन अगला जो आपका भविश्य का समय है वह जब अबतमान हो जाता है तो अप अपने शम्ताओं को बढ़ाने का प्रयास कीजिए जो भी आवश्यक हो अपने शम्ताओं को बढ़ाने के दिए वो अपनी चीह है और प्रयास करने से ही यश्वराप्थ होती है प्रयास नहीं करेंगे तो आपको कुछ नहीं प्राप्त करेंगे। तो यह आपसे निवेदन है, नमद निवेदन है, कि हमेशा आप अपने वर्तमान में कर्मनिष्ठ है लिए। और कर्मनिष्ठ रहते हुए जो कर्म करते हैं, उसमें अपनी श्रमताओं को बढ़ने का प्रयास कीजिए। आपकी जो श्रमता है, आपकी जो युग्यता हैं, उसको आप और skilled बनाएए। विकम मोर skilled in life, try to do that, प्रयास करने से ही सफलता प्राप्त हुए। वेन यू, वेन यू, ट्राइटू इंप्रूब युग्यू देर कन देंप्रूब्में देगा, प्रयास करने से ही सफलता प्राप्त हुए। रयास नहीं करेंगे तो निश्यतुरूप से कोई परिवर्त प्रूप्त दिना हुए। अग्रिश्ण धन्याद्रू जी और भी जो भक्त प्रश्ण पूछने चाहते हैं पर अपना एंड रेस कीजिए अग्ला प्रश्ण यहां पर चैट में आया है श्री लक्षमी पिल्ले माताजी को पूछ रहे हैं की वाट पार्सनल प्रेयर श्यूड बी पार्ट ऑफ अवर ड प्रेयर श्यूड प्रेयर का हमें आश्रे लेना चाहिए अपने जीवन में बाल नहां में मफरों प्रार्थमार्थ के अच्छ कर सकते स्जाङिंक है अगला प्रश्म यहाँ पर साक्षी गाड़े मांतोची कर पुछ हरे कि क्या अध्य मिक जीवन एक प्रयास नहीं है कि वास्तविक्ता से भागने का अगर अध्यात्मिक जीवन में आप अध्यात्मिक ज्ञान को जहनते वह प्रयास कर रहे हैं कि अगर आपको लगता है कि अध्यात्म की जीवन में रहते हुए आप समसार के अपियाश्य से दूर चले जाएंगे तो फिर इसे भालना कहते हैं अध्यात्य देते हैं कि भारत में शायद अभी भी ऐसे एड्यूकेशन पॉलिसी है कि एक समय पर बच्चा अगर चाहे स्टूडेंट अगर चाहे विद्यार्थ अगर चाहे तो पूरी तरह से खली मैथ ले सकता है और साइंस छोड़ सकता है या ने ले सकता है और भांधी चोर सकता है या फ पि marché चोड़ सकता है पींसे केसिस्टंट्री ऄंट Może Sprit पिस्क्स केमिस्ट्री औंच पिसस्ट्ट्री और डॉलॉजी सबस्थ आपी इसको दूसरी करद से एक medics देख सकता है कि हाँ ले embrace सभाड है या उसने गे Zeiten यह भी बात सही है उस वेक्ति से पूछे हैं जिसने ऐसा किया स्टुडेंट में तो क्या सब्सक्राइब कुछ समझ में नहीं आता था तो जैसे मुझे मुझे मौका मिला हमें से छोड़ी तो उसे भागना समझ नहीं तो वह वेक्ति उस चीज पर ध्यान दे रहा है जो उसका strength है जो उसकी शक्ती है दिया दिया गया है कि वो म्यात पर ध्यान दे रहा है उसके कंशोरी है उसको दूर रख रहा है तो उसी प्रकार से भौतिक जीवन में यहां देखा गया है कि विक्तिक चिंतित रहता है दुखी रहता है और अध्यात्मिक शित्र में यहां समझाया गया है कि आप मेशा से सुखी रह सकते हो आनद में ही रह सकते हो अगर भौतिक जीवन में भी ऐसा विक्ति कर सकता है कि हम वक्तिल में तो फिर ठीक से अपनाया कुए तो कि दोनों की परिभाशा लगा ना इतंटिक की जीवन की परिभाशा क्या की यह कि जहां पर विप्धशीं दुख और अन्य विवस समस्याओं से चिंती रहते हैं अदा pracy hmm अनंद में हो जाए अध्यात्नीक जीवन में विख्थी अगर da तो अध्यात्मिक जीवन का पालब नहीं कर रहा है यह आप समझी लिए अब बात आजाती है चॉइस की संधी अवसर दिया गया गया अगर किसी के पास यह अपरचुनिटी है कि पूरी तरह से वह आनत अध्यात्मिक जीवन में सुखी रहे तो उसे यह नहीं समझना चाहिए तो इस रूप में देखना चाहिए कि जिसको जिस चीज में आनंद मिल रहा है उसे प्रयास करना चाहिए अब भौतिक जीवन और अध्यात्मिक जीवन में एक जो बहुत मुख्य जो दोनों के बीच में अंतर है वह यह है कि भौतिक जीवन में अगर व्यक्ति अनंदी पूरा उसे एक उसे फॉर्मूला मिल जाए यह हमेशा सुख्य रहता है लेकिन मुर्ट्यू के समय फिर उसका सुख का अंत हो वैसे तो बुद्धापे में थोड़ा बहुत अंत हो यह बीमारी में भी अंत हो जाते हैं लेकिन तो अध्यात्मिक जीवन में यह संभावना द जाते हैं कि आप नित्य रूप से अनंदि रहोगें रुट्यू उपरांग पुनरजन्म नहीं जाएगा तो यह समझाए जाते हैं कि ऐसे पोता है यह हो सकता है तो वह पूर्चिनिटी दी तो इसलिए कहा गया कि अध्यात्मिक जीवन में विक्ति नित्य रूप से अनंद अंतर है तो आपको समझने आ जाए तो यह बात हो गए कि अध्यात्तिक जीवन क्या होता है भातिक जीवन क्या होता है उसकी बीच में अंतर क्या है दूसरी बात जो प्रश्ण में हमें ऐसा लग रहाए है हमारी समझ है कि प्रश्ण पूछ रहे हैं ना इस उत्येश्य से में उनकी समझ ऐसी है कि जो बीदि अध्यात्मी में चल आ जाता है वो भौता-तिक कारें नहीं करता है इसे बात नहीं में देखिए जब तक हमारे पास ध्धौतिक शरीर है हमें भौतिक कारें करने परएंगे घले हैं अध्यात Nicole में हम नहीं है यैसे कि खाना है सोना है चलना है उतना है बेथना है जोना है सारे कारी तो हैं क्योंकि ये सारे कारे में ये शरीर के वर कर आद अभी इस जीवन में वो प्रयास करते रहें और मृत्य के समय वह पुरा स्मरण जो है तो अध्यात्म समझाता है कि जो वेक्ति ऐसा करता है उसे अध्यात्म सम्झाता है अध्यात्म जो है और अनुभाव कभी कभी अनुभाव मिल जाते हैं कि कुछ लोग क्याता है कि कथा ऐसी आती पुदर्द्रम किसी का हुआ है विक्ति मुक्त हो गया और मुप्त आत्मा उने आकर अपने अनुभाव समझाए तो यह शृधा की बात है कि आप उन चीज़ों क तो जब तक व्यक्ति अपना पूरा जीवन काल समाप्त करते हुए मृत्य को प्राप्त नहीं हो जाता है तब तक अध्यात्मिक जीवन मेरी व्यक्ति को बहुतिक कारे में संदगन रहना ही है उस व्यक्ति को भौतिक कारे करने ही कि अंतर यह है कि वह व्यक्ति भौतिक कारे में लिफ्टं नहीं मौलक वह उसमें East ऑचिन के लिए और ऐसा किईसे हो सकता जैसे जल्षुरु के चुछते हो जैसे कि आप साइकल चलाना चंप चलाना सीखते हो तो कभी कभी साइकल चलाते हुए अगर ध्यान भी ना दें आप उसी मार्क से जाते हो अगर भ्यान भी ना दें आपका ध्यान किसी और चीज में खली इतना ही ध्यान दे रहे हैं कि रोड पर साइकल चलाते हुए आप किसी से तक्राय नहीं किसी को तक्लीब ना दे इतना ध्यान रखते हुए आपका मन आपके लक्ष पर नहीं आप घर जा रहे हैं रोज आप ऑफिस से घर याते हैं साइकल चलाते हुए आप साइकल चलाते हुए सिर्फ इतना ही ध्यान द आपकी आदत ऐसे होती है कि आप घर के तरफ ही मुझे रहते हैं अनकॉंशिस लिए अब जो अपने घर पहुंचा इसको मसल मेमरी के अपोल जाते हैं कभी कभी ऐसा होता है कि आत्मी अपने घर से निकलते हैं और आधा रस्ता निकलने के बाद उसी समझ में आता है कि अरे व मेमरी के बातेशिकुका है, हमारे अनुभव में ने देख चुका है, हम अनुभव में यह बंब आप समझेगेक। स्वजी नहें वो इसके बारे में समझते हैं या जो कमांडो ट्रेशन लेते हैं जो मार्शल आठ ट्रेशन लेते हैं यह घर में जो ग्रेनी होती है जो रोटी बनाती है तवा पर सीखती है रोटी को वह बहुत स्कूलिए तो हाग से उसे समझ में यह देख रहे तवा को देख रहे रोटी को लेकिन उसमें पुरा ध्यान भास उसके उंगलियों से और उपर उपर जो इसको दिखाई दे कि ये सिंपल लॉचिक है ठीक है ये बहुत ही एक साधरण तर्क है तो ऐसा वेक्थी अध्यात्मिक जीवन में रूची रखते हुए भवती क्रिया करता है कि उसमें असरे और अगर कोई कि अपना कर्म आ उसने कोई अपने कर लिया है और वो अपने स्ट्रेंथ पर काम कर लिया है ठीक है चाहिए कि अग्वला प्रश्ण यहां पर है मैयूर मागे जी का मैयूर मागे पर पूछ रहे हैं कि वाट इस लॉफ अट्रेक्शन और इस इट्रू बहुत सारे से अलग-अलग सिध्धान्त रिक्टी जो है बता सकता है समझ सकता है अगर आपके जीवन में उससे लाव मिल रहा है तो आपके लिए उन्यों के सिध्धान्त है जो आप उसी के बारे में विचार करेंगे उसे प्राप्ट करने का प्रयास करेंगे संभाव में बढ़ जाते हैं तो उसे सब्सें में जाएगे कि अधारन के लिए अगर कोई वेक्ती जो है ख़ली ह्या रहा है कि हम जो हैं पैसे कीती आ सकत हो जाए और उसके प्रतिक हली आ सकती निर्वान करने के लिए हमेशा कुछ ना कुछ ध्यान करते रहता है या कुछ ना कुछ वह विचार ते रहते हैं एक नंबर का रसी काम तो पैसा आपने आप तो चल कर नहीं आएगा। है। और अगर उसके हाथ में नहीं आ रहा है या वह चड़ नहीं पाए तो फिर विक्ति सोचते हैं कि कैसे चड़ें और वो अपना हाथ और उचा करें। तो फिर या तो एक टेबल ले आएगा कुरसी ले आएगा उसके उपर चड़ कर तोड़ने का प्रयास करेगा या फिर वो सीड़ी ले आएगा या किसी और से कहेगा जी भाई तुम कुझे नीचे से ढखे जिससे क्यों पर चड़ सकते हैं तो देखने के लिए आप और आप तैयार हो जाते हो आप वह अवसर देख उसे पराप्ट करने के लिए पिर आप महनत करोगे तो पराप्ट करने से पराप्ट करते हो थीक है कि अधुषण धेनात्व जी और भी जो भाक्त प्रस्ण पूशन चाहते हैं कि पर आपना हैंड रेस कीजिए अगला प्रश्ण यहां पर है कि मृत्यू के भड़ी से कैसे बाहर आएं सबसे पहले मृत्यू से भैबित होकर क्या मिलेगा जन्म लिया आया तो मृत्यू निश्यत है जैसे सोचिए कि पिछले बार हमने कुछ खाया था सोचिए हमने आम खाई थी और उसका पेठ दुखने लगा तो पेठ दुखने के भैसे आम खाने से कैसे बचे हैं ऐसे विचार करना चाहिए यह सोचना चाहिए कि भाई पेठ चूं दुखा हमाँ तो क्या हमारा आम के प्र अगर है अलर्जिक रियाक्षन है तो आप बंद कीजिए या फिर कोई और तरीका ढूंदी जिसे कि अलर्जिक रियाक्षन ना हो पर अगर आपने ठीक से आम खाया नहीं है इसलिए पेट दुखर है तो अगले बार ठीक से आम खाई है तो ऐसा जो विक्ति विचार करता है उसे बुद्धिमान विचार करता है वो सोचता है विचार करता है कि ऐसे क्यों हो उसी प्रकार से मृत्यू क्यों है और क्या मृत्य मृत्यू जो है कि उससे कोई विद्ति बच सकता है इस पर अगर आप विचार करेंगे तो फिर आपको उत्तर प्राफ्थ हो। जीकिन मृत्यू से आप भेवित होकर उससे भेवित ना हो ऐसे विचार करेंगी। तो आक मन्द में भेक ऐब विचारा आ रहे हैं तो भेक आप विचार मत की किये। रुक्तियों हमारी दीवन का एक सत्य है अब इस सत्य के बारे में आपको क्या-क्या उत्तर प्राफ्थ हो सकते हैं उस पर ध्यान देते हैं जैसे कि हर वर्ष जो है ऐसे माना जाता है कि हर वर्ष तिथी के अनुसार आपका जनम दिन होता है एक साल आपकी उमर बढ़ जाती है आप एक साल उमर बढ़ रही है इसके बारे में दुख्यों हो या एक साल उमर बढ़ रही है तो उसके वज़े से हमारे पास और संधियां पर आप सब्सक्राइब हो गया हम कहीं पर भी जा सकते हैं वोटिंग कर सकते हैं अब उससे ऐसा करने सब्सक्राइब होने से मेहनत करने से मुख्त होना चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं तो मुख्त कैसे हुआ जाए इसके बारे में आप जो है ग्यान पराप्त कीजिए और मेहनत कीजिए कि पुना जो है मुख्त कीजिए चलिए अगर हाँ ऐसे मेहनत करने में जैसे अगर आप हमसे पूछेंगे कि नहीं आपसी रावत पर दीजिए कि क्या है तो फिर हम आपसे यह बात करेंगे कि देखिए भगवान जो है उन्हें मुकंद कहा गया भगवान को भगवान का एक एक नाम यह दिए कि अभय चरण करते हैं तो इसलिए भगवान को एक नाम है भगवान का एक नाम है मुकंद मुकंद का रथ है जो मुक्ति प्रदान करते हैं अभय चरण का रथ है जो अभवान का एक नाम है वरद राश्क कि वह वरदान देते हैं तो हमें अभय दान का व भगवान को ए अभे चरंद जा बुर्द राज के रूप में संभोतित करते हैं और उसमें आनंद लेते हैं, उसमें मन लगाने का प्रयास करते हैं, मैनत करते हैं कि इसमें आनंद लें मन लगाएं, ठीक है? । अगला प्रश्norm है जो समाज का नेतरतो करते है कहीं संख्या 30 की होती है कहीं 3 की होती है तो एक अच्छा नेतरतो करने के explains क्या रूप मेंनंगे स्थाव्य। का लप परखर होंगे वाहप मिखरेंगेmeter करेंगे तुछ लोग इस प्रकार से आपको नेता बनहें रखी है है मेपकरते रही है मेपकर किसे करना चाही है मैने पुंटिगों में लगाणी चाहिए। जो आपके लिए अनुकूल हूं उसे सिखार है जो प्रतिकूल है उसे प्यादु और सब कुछ चेतना पर आधरत है면 उसले से उचितना को है उसलेदा को चवधर रखने में या चेतना को विख्षित रखने में जो कुछ अनुकूल है उसे स्विखारिये और जो कुछ प्रत्रिकूल है उसे क्या दिये इसलिए मेहनत कीजिए ठीक है अगला प्रश्ण सुवदरा सकी माताजी पूछ रहे हैं पूछ रहे हैं कि पती की भक्ति का फायदा पत्नी को होता है क्या भक्ति भगवान को पत्ति की यर्थि है और कभी कभी वो कुछ भ्रत्रोडकोuten है चिसे बभगवान पपर्टि की है साकार कर्थ ही कि जो हमारी इंद्रियों को समझ ने आ रहा है उसमें भगवान को देखनme पर्यांस करें Master हिए स्लिए ये समझने की यह स Etsy प्रकार से सिर्फ पती के लिए पत्मी के सवौिप में भी पती को भी ऐसी भाव में रखनी चाहिए नई ऑपनेध बच्चों की प्रतियी बच्चे माता-पिता की प्रति एसी माता-पिता साख्षात हमारे यह भगवान निओं निए जितने जो है जल सितने जैसे ए कुझा जी भगवान के चरणकमल So तो हमें पता है कि गंगा जी के पास जाकर हम पनी शद्धा व्यक्त करेंगे तो इसमें हमें हमारी ब्रगत होगी या हम जाते हैं मंद्र में जो विख रहे हैं लेकिन मंद्र में वहां पर जाएंगे हमारी जो विखित होगी यह म repent आपने श्क्न का झाएब गता है कि अपने पती के पती सेवा भाव रखेंगे कि उनमें भगवान स्थत है तो वैसे सेवा भाव से उनकी भक्ति जो है उसी प्रकार से पती को अगर लगता है कि पत्नी साक्षा जो है उसमें भगवान स्थत है तर्मात्मा के रूप में पत्नी की सेवा करते हैं, तो पती की भश्ची ढवना जो है, वो विक्सित होगा. यह माम पश्यती सरवत है, सरवन मुझे पश्यती है, यह भगवठीता में धक्वान संजाते हैं, सचने न परनश्या में, तस्या हम्माद, पनश्यती. जो मुझे सर्वत को देखता है, सब चीज़ों मुझी को देखता है, उसका करिनाश में होता है, उसमें हमेश अस्थित रहता हूं ठीक है? प्रुजी, मुझे ऐसा लगता है कि प्रश्ण पूछना चाहते है कि पतियदी भगवान की सेवा कर रहे हैं, तो उसका सेवा कफल पतनी को मिलता है कि? दूसरों के सेवा कफल का आप क्यों चिंपा कर रहे हैं, अपनी महनत को पूरा विश्वा सरके, बागी का अगर किसी का महनत कफल आपको मिलता है, तो आपके लिए बोनस हो गया ना, बोनस से थोड़ी आपका काम चलेगा, जो आपकी आमदनी है, उससे काम चलेगा ना, ब बोनस हमेशा नहीं मिलता है, हमेशा तो आपकी जो हर मैने कि मासिख जो आपकी आंदनी है, वो आपको इस में आप जगर का खर्चा चल का, उसी प्रकाद से, आके अभ्णिक जीवन में जो भी विकास होगा, वो आपके महनत पर होगा, अपनी महनत करते बएए, और अगर के पति पत्मी माबाब भाई गुरु शेश्य जिसके भी मेहनत का फ़लाब को मेंता है तो आपके लिए बोनस अपनी मेहनत करके रहे हैं दूसरों के पति जो सेवा भावना है उससे भी आप बनाये रखें सेवा के इस पर कर दूसरों के कटमी यह देखते हैं कि उनमें कुछ कहना चाहते हैं तो माइक कॉन करके कह सकते हैं अब चाहित अपना भी प्रविवेक्ट कर सकते हैं आई कान करके घरे खुरे प्रभु चाहिए एक जोम बंद कर दिजे प्लीज एक ही चाहले रखें की रूम ही प्रुमेट दो इनी कर देंगा हैं दुसरा चाहलों कि को को आप बोल सकते हैं आपको माइक के पास आना पड़ेगा है जो भी आपका माइक चालू है ना शार्ज फोन पर या लाप्टॉप पर जहां पर भी चालू है आप अगर उसके पास आजाएंगे तो आपके आवाज सुनाएंगे या वॉल्यम कम होगा आपके माइक का वॉल्यम आप बढ़ा दें आवाज में दें तो आवाज आपने प्रभुजी साइकल का उजारेंग दिया इस दिन हम ऐसा जब कर रहे थे यह कर रहे थे जो आना आयास हो रहा है अपने आप वो बहुत अच्छा समझ में आया एकड़म क्लियर हो गया कि हमारी मन के अवस्ता कैसे हो रही है वो थोड़ा सा जान पाए हम लोग धन्यवाद यह सुबत्रासर के माताजी तो नहीं बोल रहे थे यह जैश्री माताजी बोल रहे थे नहीं जे प्रजी तो यहां पर हम रुकते हैं करते हैं जे प्रजी आज़में यहां वक्राइब से यह हो आश्या यहां यहां बोल रहे यह ज़र अज़कते हैं झाल झाल